सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुरुवात करते हैं आज के सुविचार सी होसले भी किसी हकीम से कम नहीं होते हैं, हर तकलीप में ताकत की दवा देते हैं जीवन मिलना भागय की बात है, मृत्यों होना समय की बात है, पर मृत्यों के बात भी लोगों के दिलों में जीवित रहना ये कर्मों की बात है प्रसंसा के भूग अयोग्यता की परिशालक है काभीलियत की तारीप तो विरोधियों के भी दिरस निकलती है आज का पंचांग 8 अगस्त 2020 देश यनीमार सावनमास के क्रिश्नपक्ष की पंचमितिती सुबर 4 बच कर 19 मिलट तक रहेगी इसके उपरान सश्टितिती प्रारम हो जाएगी उत्तरभादर पदा नामक नक्षत्र शम 4 बच कर 12 मिलट तक रहेगी इसके उपरान रेवती नक्षत्र प्रारम हो जाएगी आज का राहुकाल अर्थाद दिन का सबसे असूप समय सुबर 9 बच कर 11 मिलट से 10 बच कर 48 मिलट तक रहेगा आज का अभिजीत महुरत अर्थाद दिन का सबसे सुप समय दोपहर 12 बजे से 12 बच कर 33 मिलट तक रहेगा आज शंद्रम मीर राशी पर संचार करेगी और आज शूर्यक करक राशी पर रहेंगी कुम्रासी 8 अगल स्था 2020 देश शनिवार आज किसे भी सौदे या विक्री के फायदे और कमजोरियों का मुल्यांकन करने के लिए समय निकाले बैठके किसी नए शुरुवातिया अनुभाव का कारण बन सकती है परवार खुसी और आत्म मुल्य की भावना को बढ़ है आज महत्वपूर्ण लोगों को भी वक्त दे परवार से जुड़ाव मैसूस करेंगी किन्तो आर्थिक रूप से थोड़ा तना हो शकता है सहियम के साथ खर्च करना सफलता की कुनजी है जब आपकी विनम्रता और शहियम सकती से मिल जाएंगे तो फिर आपको कोई नहीं रोक सकता नकरात्मक लोगों से दूर रहें जूट बोलने वाले लोगों से भी आप दूरी बना कर रखें आज अब घर से संबंदित अपने जिम्मेदारियों को समझ का संचीदगी और गंभीरता से पूरा करेंगी अचानक ही कोई खोई हुई वस्तू मिल जाने से रहत मिलेगी परवार में आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा आज के दिन आपके लिए यात्रा करने या यात्रा की योशना बना सकते हैं आपको अपने बात करने के तरीकों में थोड़ा वदलाव या सुधार करना चाहिए ताकि आप अपने बात ज्यादा बेहतर तरीके से लोगों के सामने रख सके आपके लिए आज लोगों का सही योग मिलने का संकेत हैं जो लोग अविवाहित हैं उनके लिए कोछ अच्छा योग बन रही हैं आप अपने मन की बाद प्रियुचनों से कर शकती हैं शौधानिया अचाने की कोई बहुत बड़ा खर्शा सामने आ सकता है जिसकी वज़े से आर्थी के स्थिति दगमगा सकती है परन्तु इस समय धैर और शैयम से कारे करना उचित है अभी क्रोथ और तनाव की वज़े से परिस्थित्यां और गंभीर हो चाईगी शौधानिया लव लाइफ की बात करें तू आज इपकी से इस्पेशल वैक्ति की रूप रंग वा आकर्शन से प्रभावित हो शकती है प्रेम जीवन में बड़े कदम उठाने के लिए द्रेश अंकल्प के साथ ध्यान को केंद्रित होना बेहत शरूरी होता है अपने एहंकार को छोड़कर इससे में पूरे जोस रोमेंटिक जीवन की इन लम्हों का स्वागत करें अच्छे आपकी लालसा अपने साथी की साथ समय बिताने और उन पर पैसे खर्श करने की होशकती है किसे खास के लिए उफार खरीदना उसे आनंदित मैसूस करा शकता है सबकी प्रशंशा करें और अपनी जीवन में उसके महत्व के बारे में उसे बताएं या छोटी छोटी बाते आपकी जिन्दगी को रंगीन कर देगी करियर की बात करें तू आपका सरल स्वभा और प्रतीभा आपकी पैशान है जो आपको वाकी लोगों से अलग बनाती है आज आपका व्यवशाइक जीवन सुनहरा है और हर प्रयास से आपको संदार पढ़ना मिलेंगी खुशिबरे इस दिन में आपका मिज़र रोमेंटिक है और आप किसी खास के साथ अच्छा समय बिता सकती है आज अपने कारे स्थल में परफेक्शन प्राप्त करने के साथ साथ लंबे समय से अटकी पर योशनाओं पर भी काम करना शाहती है कोई अंचाहब है आपको परशान कर सकता है आपको अपनी कारे शम्दा पर पूरा विश्वास है इसलिए आप हर काम को निर्धारी समय सीमा से पहले पूरा करती है किसे पर भी आखी बंद करकर भरोशन ना करें शेहत की बात करें तूं मांसिक और साररिक तोर पस स्वस्त रहने का प्रयतन तनाव को दूर करने के लिए किया जाता है इसलिए आप इस मंत्र को अपने और शकरात्मक विचाल लाएं आप सरीर के मसाज करें ताकि ठकावट दूर रहें ध्यार रखें की मांसिक और शारिक सेहत ही आपका अच्छा स्वास्त बनाय रखने में मदद करेंगी आज का टिप्स आज अब किसी पर भी आँग बंद करके भरोशन ना करें आप खुद पर यकीन रखें शकरात्मक रहें दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलेगा मिलते हैं अगली वीडियो में आपका देश शुब हूँ